नमस्कार। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद अब किसकी बारी है, यह सबसे बड़ा सवाल है। केंद्रीय एजेंसियों के द्वारा विपक्षी नेताओं के खिलाफ हो रही कार्रवाई में यह एक बड़ा घटनाक्रम है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हाल के दिनों में गिरफ्तार हुए सबसे बड़े नेताओं में से हैं। वो आम आदमी पार्टी के नंबर दो नेता हैं और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं। आम आदमी पार्टी की दो राज्यों में सरकार है और Congress के बाद वो दूसरी पार्टी है, विपक्ष की दूसरी पार्टी है जिसकी जिसकी सरकार एक से ज्यादा राज्यों में है और उसके दूसरे सबसे बड़े नेता हैं मनीष सिसोदिया। इसलिए उनकी गिरफ्तारी मामूली नहीं है। उनकी गिरफ्तारी की तुलना दूसरी किसी पार्टी के, जैसे तृणमूल Congress है या एनसीपी है, उसके नेताओं की जो गिरफ्तारियां हुई हैं उससे उसकी तुलना नहीं की जा सकती है। उसके मुकाबले ये बहुत बड़ी गिरफ्तारी है। तो इसलिए ये एक बड़ा सवाल है कि अब इसके आगे क्या होगा। क्या ये जैसे ही चुनावी साल शुरू हुआ है वैसे ही मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी क्या यह दिखाती है कि अब विपक्ष के नेताओं को ज्यादा सावधान हो जाना चाहिए है, ज्यादा होशियार हो जाना चाहिए है? क्या इससे ऐसा लगता है कि अब सरकार की तरफ से, केंद्र सरकार की एजेंसियों की तरफ से विपक्ष के ऊपर अब ज्यादा शिकंजा कसेगा, ज्यादा बड़ी कार्रवाइयां होंगी? अगले चुनाव तक विपक्ष को भ्रष्टाचार के आरोप में और ज्यादा उलझाने और उनको अपने कानूनी पचड़ों में फंसाने के लिए क्या इस तरह के उपाय, इस तरह की घटनाएं अब ज्यादा होंगी? यह सवाल इसलिए है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से यह मामला स्थगित था। पिछले कई महीनों से कोई बड़ा नेता, किसी बड़े नेता की गिरफ्तारी की सूचना नहीं थी और मनीष सिसोदिया के खिलाफ भी कार्रवाई पिछले साल अगस्त में शुरू हुई थी। 19 अगस्त को संभवतः, जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है, 19 अगस्त को उनके यहां पहली बार Cbi का छापा पड़ा था शराब घोटाला से जुड़े मामले में, और उसके बाद लगभग छह महीने तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। छह महीने तक Cbi ने सिर्फ एक बार उनसे पूछताछ की। तो ये छह महीने के बाद उनकी गिरफ्तारी ये दिखाती है कि जैसे ही चुनाव का साल शुरू हुआ है वैसे ही केंद्रीय एजेंसी की कार्रवाई तेज हो गई है। उनके खिलाफ छापा पड़ा था और उसके बाद सिर्फ एक बार उनसे उनसे पूछताछ हुई थी, उनके लॉकर की तलाशी हुई थी, उनके घर की तलाशी हुई थी, ये सब कुछ हुआ था। और उसके बाद आम आदमी पार्टी ये दावा कर रही थी कि Cbi को कुछ नहीं मिला है। हालांकि शराब घोटाले के की जांच में ईडी भी इन्वॉल्व है और आम आदमी पार्टी की तरफ से यह भी दावा किया जा रहा था कि ईडी को भी कुछ नहीं मिला है मनीष सिसोदिया के खिलाफ। तो दो केंद्रीय जांच एजेंसियां जांच कर रही थी और आम आदमी पार्टी का कहना था कि, कि सिसोदिया के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है।
कुछ नहीं मिला है। उन्होंने ये बताया कि उनके लॉकर में क्या मिला था, खाली लॉकर मिला था, घर से क्या मिला, ये सब चीज़ें सिसोदिया ने और मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दोनों ने बताई थी ये बात। इसके बावजूद जैसे ही उनको दूसरी बार सुनवाई के लिए, दूसरी बार पूछताछ के लिए बुलाया गया, वैसे ही आम आदमी पार्टी ने कहना शुरू कर दिया कि मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हो सकते हैं। अब सवाल है कि पिछले छह महीने में ऐसा क्या हुआ था जिसके बाद जैसे दूसरा सम्मन आया वैसे ही वैसे ही आम आदमी पार्टी को लग गया कि अब गिरफ्तारी हो सकती है। तो उसका उसका कारण ये समझ में आ रहा है कि जो सात आठ लोग गिरफ्तार किए गए, जिसमें अधिकारी भी हैं और कारोबारी भी हैं, वो उनसे, उनकी जो गिरफ्तारी हुई, उनसे जो पूछताछ हुई, उसमें कुछ ऐसे इंक्रिमिनेटिंग चीज़ें मिली हैं, ऐसे एविडेंस मिले हैं एजेंसी को, और उसकी जानकारी आम आदमी पार्टी के नेताओं को भी हो गई है कि ऐसा कुछ सबूत मिला, ऐसा कोई एविडेंस मिला है, या किसी ने ऐसा बयान दिया है जिससे मनीष सिसोदिया फंसते दिख रहे हैं। तभी जैसे ही सीबीआई का दूसरा समन आया, सिसोदिया ने कहा कि उनको एक हफ्ते का समय चाहिए क्योंकि वो बजट की तैयारी में बिजी हैं, और एजेंसी ने बड़ी आसानी से उनको एक हफ्ते का समय दे दिया। उनको 19 फरवरी की जगह 26 फरवरी को बुलाया गया और 26 फरवरी को जिस जुलूस के अंदाज में निकले सिसोदिया, पहले राजघाट गए और महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दी और वहां से जिस अंदाज में जिस तरह की बातें करते हुए वो निकले, उससे लग रहा था कि उनको अंदाजा है कि वो गिरफ्तार हो जाएंगे, और उनका अंदाजा सही साबित हुआ। उनको आठ घंटे की पूछताछ के बाद एजेंसी ने गिरफ्तार कर लिया, ये कहते हुए कि वो जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। अब गिरफ्तारी के बाद अपना सीबीआई अपनी कस्टडी में लेकर के उनसे जो पूछताछ करेगी, उससे जो निकलेगा, उस आधार पर क्या कार्रवाई होती है, वो एक पहलू है। और दूसरा एक मुकदमा है जिसमें उनको दूसरी बार जेल में रहते हुए ही गिरफ्तार किया जा सकता है, वो मुकदमा फीडबैक यूनिट से जासूसी कराने का है। ये 2015 में पहली बार जब सरकार बनी, मतलब पहली बार क्या, जब उनचास दिन के बाद जो दूसरी सरकार बनी थी अरविंद केजरीवाल की पूर्ण बहुमत वाली, उस सरकार ने बनते ही, सरकार बनते ही फीडबैक यूनिट एक बनाई गई थी और पहले कहा गया था कि 20 लोगों की एक यूनिट होगी जो पॉलिटिकल सूचनाएं इकट्ठा करेगी, लेकिन बाद में उसमें 80 लोग नियुक्त हुए और वो उस पर आरोप है कि बजाबता उसके जरिए पॉलिटिकल लोगों की और अधिकारियों की जासूसी कराई गई। तो उस मामले में वो विजिलेंस डिपार्टमेंट के अंदर काम करती थी फीडबैक यूनिट, और उसके उसके मंत्री मनीष सिसोदिया थे। तो उस मामले में भी गिरफ्तारी हो सकती है क्योंकि उपराज्यपाल के कहने पर, उपराज्यपाल की सिफारिश पर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सीबीआई जांच की अनुशंसा कर दी है। किसी भी समय सीबीआई एफआईआर करके उनको अरेस्ट कर लेगी उस मामले में भी। तो वो एक अलग मुश्किल मामला है। और जो कई विपक्ष के नेताओं ने, Congress के पूर्व सांसद हैं संदीप दीक्षित, उन्होंने कहा कि उस मामले में जो जासूसी का मामला है वो सिर्फ भ्रष्टाचार का मामला नहीं है बल्कि देशद्रोह का मामला है। तो उस मामले में देशद्रोह के, के, के आरोपों की सुनवाई होनी चाहिए, ऐसा अपोजिशन में Congress पार्टी के नेता का कहना था। देशद्रोह का मामला न भी हो तब भी वो एक बड़ा मामला है।
तो मनीष सिसोदिया की तरफ से, जैसे उनकी पार्टी की तरफ से भी कहा गया कि वो छः सात महीने जेल रहेंगे, हो सकता है ज़्यादा भी रहें, हो सकता है कि अदालत उनको पहले जमानत दे दे, लेकिन जो भी है उनको लग रहा है कि लंबा, उनको लंबा समय जेल में बिताना पड़ सकता है। तो वो दूसरे मंत्री हैं दिल्ली सरकार के जो जेल गए। पहले सत्येंद्र जैन जेल में ही बंद हैं और वो जेल में हैं, इसके बावजूद उनको मंत्री पद से हटाया नहीं है अरविंद केजरीवाल ने। तो मनीष सिसोदिया को भी मंत्री पद से नहीं हटाया गया, हटाया जाएगा चाहे वो जितने समय जेल में रहे। और आम आदमी पार्टी की एक और खास बात है कि पंजाब में भी उसके दो मंत्री भ्रष्टाचार के आरोप में हटाए जा चुके हैं और एक विधायक अभी रिश्वत लेने के आरोप में गिरफ्तार होकर के जेल गए हैं। ये ये वो पार्टी है आम आदमी पार्टी जिस जो ईमानदारी की राजनीति करने आई थी और उसने कहा था कि हम कट्टर ईमानदार पार्टी हैं। उसके पंजाब में तीन लोग फंसे हैं भ्रष्टाचार के आरोप में और दिल्ली में दो लोग जेल गए। तो अब सवाल है कि इसके आगे क्या होगा? क्या जिन नेताओं के ऊपर केंद्रीय एजेंसियों की तलवार लटक रही है उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, वो लोग गिरफ्तार होंगे? कुछ और बड़े नेता दूसरी पार्टियों के, अब बड़े नेताओं के ऊपर अब हाथ डालेगी एजेंसी। अभी तक छोटे छोटे नेता गिरफ्तार हो रहे थे, जैसे एनसीपी के दो नेता गिरफ्तार हुए, गृह मंत्री रह चुके अनिल देशमुख और एक और दूसरे मंत्री नवाब मलिक, जिसमें अनिल देशमुख को जमानत मिल गई है, वो छूट गए हैं और नवाब मलिक अभी भी जेल में है। लेकिन कई और नेताओं के ऊपर तलवार लटक रही है, प्रफुल्ल पटेल से लेकर के अजीत पवार तक के ऊपर एजेंसियों की तलवार लटक रही है। तो क्या अब कोई बड़ा नेता और पकड़ा जा सकता है एनसीपी का? Congress पार्टी के कई नेता गिरफ्तार हो चुके हैं पहले, पी चिदम्बरम जेल जा चुके हैं, उनके बेटे जो Congress पार्टी के सांसद हैं तमिलनाडु की शिवगंगा सीट से, वो जेल जा चुके हैं कार्ति चिदम्बरम। कर्नाटक के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं Congress के और उस समय इसके पहले सिद्धारमैया सरकार में मंत्री थे डीके शिवकुमार, वो जेल जा चुके हैं। और उनके अलावा कई बड़े नेताओं पर अभी तलवार लटक रही है, जिसमें Sonia Gandhi और Rahul Gandhi दोनों का नाम शामिल है। जो नेशनल हेराल्ड का मामला है, जो नेशनल हेराल्ड की संपत्ति ट्रांसफर करने का मामला है, उस मामले में ईडी जांच कर रही है और कई दिन तक Rahul Gandhi से पूछताछ हुई थी और Sonia Gandhi से पूछताछ हुई थी। उनके अलावा भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कई अन्य नेता हैं जिनके ऊपर तलवार लटक रही है। इसी तरह से राष्ट्रीय जनता दल के अभी तक छोटे छोटे नेताओं पर कार्रवाई हुई है। उस, उस उसके विधायक हैं और मंत्री समीर महासेठ, उनके यहाँ छापा पड़ा, या लालू यादव के जो पीए थे पहले पूर्व विधायक भोला यादव को गिरफ्तार किया गया। इस तरह की गिरफ्तारियां हुई हैं। लेकिन जमीन के बदले नौकरी के बदले जमीन का मामला हो या और दूसरे मामले हो, आईआरसीटीसी का मामला हो, होटल का मामला हो, इन सब मामलों में लालू यादव के पूरे परिवार के ऊपर केंद्रीय एजेंसियों की तलवार लटक रही है। झारखंड मुक्ति मोर्चा में भी अभी छोटे छोटे लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई है। मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि थे पंकज मिश्रा, उनको गिरफ्तार किया गया है। एक दो कारोबारी पकड़े गए हैं, एक आध अधिकारी पकड़े गए हैं। मुख्यमंत्री के मीडिया एडवाइजर अभिषेक श्रीवास्तव उर्फ पिंटू से पूछताछ हुई है, लेकिन मुख्यमंत्री के पूरे परिवार के ऊपर तलवार लटक रही है। मुख्यमंत्री, उनके विधायक भाई, उनकी विधायक भाभी और इन तमाम लोगों पर, उनके पिताजी राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन, उनकी मां, सबके ऊपर तलवार लटक रही है केंद्रीय एजेंसियों की।
इसी तरह तृणमूल Congress में अभी छोटे छोटे नेता पकड़े गए हैं। पार्थो चटर्जी थे, शिक्षा घोटाले में, शिक्षक भर्ती घोटाले में पकड़े गए, उनकी, उनके साथ एक महिला भी पकड़ी गई जिनके यहाँ से 50 करोड़ के करीब नगद बरामद, नकदी बरामद हुई थी। तृणमूल Congress के बड़े नेता हैं अनुब्रत मंडल, उनको गिरफ्तार किया गया। कई नेता पहले गिरफ्तार हुए जो छूट गए, लेकिन अब जिस तरह की कार्रवाई दिल्ली में हुई है मनीष सिसोदिया के ऊपर, उससे लग रहा है कि बड़े लोगों पर कार्रवाई होगी और वहां बड़े लोगों में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी और उनका पूरा परिवार एजेंसियों के निशाने पर है, उनके ऊपर तलवार लटक रही है। समाजवादी पार्टी में अभी तक आजम खान का परिवार परेशान हुआ है और एक एक आध छोटे छोटे नेता परेशान हुए हैं। आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम, ये दोनों लोग जेल भी गए, छूटे भी, और दोनों की सदस्यता जा चुकी है विधानसभा की। तो ये ये एक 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 मामला है कि अब समाजवादी पार्टी में किसके ऊपर होगी, वहां भी कई बड़े नेताओं के, उनके बड़े नेताओं के ऊपर एजेंसियों की तलवार लटक रही है। भारत राष्ट्र समिति जो है तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की पार्टी, उसके, उसमें के चंद्रशेखर राव की बेटी के कविता के ऊपर तलवार लटक रही है एजेंसियों की, और जिस मामले में मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया गया है उसी मामले में उनसे भी पूछताछ हुई है। तो ये इस तरह की और भी पार्टियां हैं, तमाम प्रादेशिक पार्टियां हैं जिनके खिलाफ, जिनके बड़े नेताओं के खिलाफ जांच हुई है, पूछताछ हुई है और मामला अभी ठंडे बस्ते में है, अभी कार्रवाई नहीं हो रही है, लेकिन छोटे-छोटे नेताओं के ऊपर कार्रवाई हुई है। अब जिस तरह से दिल्ली में मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया गया है, उसके बाद ऐसा लग रहा है कि अब एजेंसी का, एजेंसी की गाज गिर सकती है बड़े नेताओं पर, और ये, ये विशुद्ध रूप से राजनीति से जुड़ा हुआ मामला होगा, क्योंकि अब चुनाव का साल शुरू हो चुका है। अगले साल अब अप्रैल मई में लोकसभा के चुनाव होने हैं, उससे पहले इस साल कम से कम सात और राज्यों के चुनाव होंगे। तीन राज्य का चुनाव हो चुका है, छह राज्यों के चुनाव होने हैं, और अगर जम्मू कश्मीर का चुनाव हुआ तो सात राज्य हो जाएंगे। तो सात राज्यों के विधानसभा चुनाव अभी होने हैं और उसके बाद लोकसभा का चुनाव है, उसके साथ भी दो राज्यों के, तीन राज्यों के विधानसभा के चुनाव होंगे। तो उसकी तैयारियों में विपक्ष डिस्टर्ब रहे, विपक्ष एकजुट होकर के उसकी तैयारी न कर सके, विपक्ष पूरी ताकत से मनोबल के साथ नहीं लड़ सके, ये सब तमाम चीजें होंगी अगर विपक्षी पार्टियों के बड़े नेता गिरफ्तार होते हैं। जैसे अभी एकदम ये कहने में कोई हिचक नहीं है कि मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के साथ ही आम आदमी पार्टी की मुश्किलें शुरू हो गई हैं। अरविंद केजरीवाल मनीष सिसोदिया के भरोसे सारे देश में राजनीति कर रहे थे, एक तरह से पूरी सरकार दिल्ली की सिसोदिया सिसोदिया संभालते थे। दिल्ली सरकार के 33 विभागों में से 18 बड़े विभागों के मंत्री वो खुद अकेले थे और वो राजनीति भी कर रहे थे। जो आम आदमी पार्टी की राजनीतिक विस्तार की महत्वाकांक्षा है उसमें भी वो एक अहम भूमिका निभा रहे थे। उनके गिरफ्तार होने के बाद अरविंद केजरीवाल के सामने कई तरह की मुश्किलें होंगी, कई तरह की समस्याएं होंगी। आम आदमी पार्टी जो आगे अभी इस साल होने वाले चुनाव में जिस अंदाज में लड़ने की तैयारी कर रही थी, वो सारी चीजें प्रभावित होंगी। तो अब सोचे कि अगर हर बड़ी हर बड़ी प्रादेशिक पार्टी है या या भाजपा विरोधी जितनी भी पार्टियां हैं, उनके इसी तरह से बड़े बड़े नेता अगर अरेस्ट हो गए, एक एक दो दो भी, एक एक भी अरेस्ट हो गए, तो उस उस पार्टी की चुनावी तैयारियों का क्या होगा।
बोलने के लिए भले वो पार्टियां सारी कहती रहें कि हम लड़ने को तो हम इससे नहीं डरेंगे और हम लड़ने को तैयार हैं, हम लीडर हैं, हम डटे हुए हैं, लेकिन व्यवहारिक रूप से ये कहा जा सकता है कि उससे चुनाव प्रभावित होता है। और अभी ये जो कार्रवाई शुरू हुई है, इससे लगता है कि दूसरी पार्टियों तक के दरवाजे तक भी जल्दी ही एजेंसियां पहुंचेंगी और उनका चुनाव जरूर उससे प्रभावित होगा। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।